मेरा रदय पीडा से भरा हुआ है, क्रोब से भरा हुआ है मनिपूर की जो घटना सामने आई है किसी भी सब्बे समाज के लिए ये शर्मसार करने वाली घटना मनिपूर की बेटियों के साथ जो हुआ है इसको कभी माप नहीं किया जाए आज जब मैं आपके बीच आया हूँ इस लोकतंत्र के मंदीर के पास खड़ा हूँ तब मेरा रदय पीडा से भरा हुआ है क्रोध से भरा हुआ है मनिपूर की जो घटना सामने आई है किसी भी सब्वे समाज के लिए ये शर्मसार करने वाली घटना है पाप करने वाले गुना करने वाले कितने हैं कौन है वो अपनी जगा पे है लेकिन बेज़्जती पुरे देश की हो रही है 140 करोर देश वाचों को सर्मसार होना पड़ रहा है मैं सभी मुख्मंत्रियों से आगर करता हूँ कि वे अपने राज्य में कानून व्यवस्ता को और मजबूत करें खास करके हमारी माता और बहनों की रक्षा के लिए कठोर से कठोर कदम उठाएं गटना चाहे राजस्तान की हो जटना चाहे चत्तिश गट की हो गटना चाहे मनिपूर की हो इस देश में हिंदुस्तान के किसी भी कोड़े में किसी भी की राज्य सरकार में राज नीतिक वाद विवाद से उपर उठ करके कानून व्यवस्ता का महत्मा नारी का सम्मान और मैं देश वाज्यों को विस्वाद दिलाना चाहता हूँ किसी भी गुनेरकार को बक्षा नहीं जाएगा कानून अपनी पूरी शक्ती से पूरी सक्ती से एक के बाद एक कदम उठाएगा मनिपूर की इन बेटियों के साथ जो हुआ है इसको कभी माप नहीं किया जा सकता है बहुत भाद धन्यवाद दोस्तों